नमस्कार, मैं शिल्पा आप सबका स्वागत करती हूँ NCERT के लाइव फोन इन प्रोग्राम में। और हमारे आज के कार्यक्रम का चर्चा का विषय है संस्कृत भाषा का उच्चारण भाग द्वितीय। और इस चर्चा को आगे बढ़ाने के लिए हमारे साथ इस स्टूडियो में उपस्थित हैं प्रोफेसर Jatindra Mohan Mishra जी,
नमस्कार।
जो कि NCER, NCERT के भाषा शिक्षा विभाग में प्रोफेसर के पद पे कार्यरत है। बहुत बहुत स्वागत है सर आपका आज के कार्यक्रम में। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और समझते हैं अपने आज के चर्चा के विषय को। पर इससे पहले कि हम आगे बढ़े, मैं आप सबको बताना चाहूँगी कि हमारे आज का कार्यक्रम हमारे पिछले कार्यक्रम जो कि था संस्कृत भाषा का उच्चारण के कंटिन्यूएशन में है। और अगर आप उसको एक्सेस करना चाहते हैं तो आप हमारे official YouTube channel NCERT official पर जाकर उसे देख सकते हैं। सो, आज हम मोस्टली क्वेश्चंस ले रहे हैं अपने दर्शकों के, जो प्रश्न आपने हमें हम तक पहुंचाए हैं। तो मैं पिछले एपिसोड से एक प्रश्न लेना चाहूँगी।
जी।
सम्राट जी का प्रश्न था कि संस्कृत रोमनाइजेशन क्या होता है?
जी, धन्यवाद शिल्पा जी। आ, हमने लगभग एक महीना पहले आ, दर्शकों को यही बताया था कि आ, बहुत सारी बातें उसमें छूट गए थे जो हम इस एपिसोड में कवर करने के लिए कोशिश करेंगे।
हाँ जी।
और उसमें एक महत्वपूर्ण प्रश्न पूछा गया था संस्कृत रोमानाइजेशन, डायक्रिटिकल मार्क्स, इसके बारे में।
हम्म।
तो हमने सोचा कि चलिए उनकी वो शंका हम उस वक्त समाधान नहीं कर पाए थे, अभी कम से कम उतना पहले हम ख़त्म करके फिर हम विषय को आगे बढ़ा लेंगे। देखिए, संस्कृत रोमान, रोमानाइजेशन की ज़रूरत क्यों पड़ती है वो हमने सूचित किया था कि इंग्लिश में अल्फ़ाबेट में सिर्फ 26 ही लेटर्स होते हैं, जबकि संस्कृत में पचास अराउंड उनचास से लेकर साठ बासठ तक भी होते हैं। तो इतने सारे वर्णों को ये छब्बीस अक्षरों से हम व्यक्त कैसे करें, तो उसके लिए एक रोमानाइजेशन का आविष्कार किया गया, एक तकनीक बनाई गई कि कुछ डायक्रिटिकल मार्क्स हम उन लेटर्स के साथ जोड़ दें तो हमारे अलग-अलग जो ध्वनि है, जो उच्चारण है, तो वो स्पष्ट हो सकता है।
हम्म। हम्म।
और ये विषय भी उच्चारण से संबंधित है, इसलिए हम इसको स्पष्ट करेंगे। मैं चाहूँगा कि आप वो कुछ हमारे स्लाइड्स जो बनाए हैं उसको दर्शकों को दिखा दें। जैसे कि अ, अ के लिए हमारे पास ए ये लेटर है, उसको आ अगर कहना है तो ए के ऊपर एक हॉरिजॉन्टल स्ट्रोक दिया जाए तो आ कहलाता है।
हम्म।
जैसे कि आपका नाम है शिल्पा, और अगर कहेंगे कि शिल्प का भी स्पेलिंग क्या होगा, अगर हम रोमानाइजेशन नहीं करेंगे तो शिल्प और शिल्पा दोनों का स्पेलिंग एक ही रहेगा।
हम्म। हम्म।
यही कारण है कि अब कई लोग मेरे नाम को गलत उच्चारण कर लेते हैं। मेरा नाम मिश्र है और उसको मिश्रा बोलते हैं, क्योंकि हम आर के बाद एक ए लिखते हैं तो उनको लगता है कि आ के, आ के लिए है। तो ये सब होता है, गुप्ता गुप्ता हो जाते हैं, मिश्र मिश्रा होते हैं, शुक्ला शुक्ला हो जाते हैं, है ना। क्योंकि ये डायक्रिटिकल मार्क्स अगर हम दें तो स्पष्ट पता चले कि आ कब कहना है, अ कब कहना है।
हम्म हम्म
तो जैसे कि आप वहाँ पर देख सकते हैं, अ के लिए सिंपल ए और आ के लिए ए के ऊपर एक हॉरिजॉन्टल मार्क।
हाँ जी।
वैसे ही ये जो हॉरिजॉन्टल मार्क ऊपर रहता है, ये एक सामान्य नियम है कि जो डायक्रिटिकल सिस्टम का कि दीर्घ उच्चारण के लिए वो हॉरिजॉन्टल स्ट्रोक दिया जाता है।
हम्म। हम्म।
तो अ का दीर्घ वर्ण होता है आ, इसलिए ए के ऊपर है।
ओके। हम्म।
वैसे ही ई के ऊपर ई को हम आई से व्यक्त करते हैं, तो दीर्घ ई कहना है तो वो चाहे वो दीर्घ ई अक्षर हो, जैसे ईश्वर में हो, या जैसे उसकी मात्रा हो, नदी दीर्घ ई की मात्रा है, तो दोनों के लिए आई के ऊपर वही हॉरिजॉन्टल स्ट्रोक है।
हम्म। हम्म हम्म ओके। हम्म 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 ओके।
जैसे ऊ का यू और दीर्घ ऊ का उसके ऊपर मार्क।
हम्म
फिर आता है यह ह्रस्व और दीर्घ का संबंध आप हॉरिजॉन्टल मार्क से देख सकते हैं। फिर है ऋ वर्ण, इसका उच्चारण कैसे करना है हम पिछले प्रोग्राम में कहे थे।
हम्म। हम्म।
देखिए र के लिए भी आर से हम सूचित करते हैं, तो ऋ ऋषि, जैसे ऋषि शब्द है तो उसको हम कैसे करें, तो आर के नीचे एक डॉट दिया जाता है, तो वो डॉट जो है वो र से ऋ को फर्क करता है।
बिल हाँ जी।
वो वैसे ही ऋ वर्ण के संस्कृत में है जो बहुत कम प्रयोग में आता है, फिर भी उसके लिए हमने वो दिखा दिया है। ल से कैसे अलग है, ल एल के नीचे एक डॉट, हाँ।
हम्म
और ए और ओ, आई, औ, ये चारों वर्ण सिंपल है, जो आप उच्चारण करते हैं ए को आप ई से ही व्यक्त करते हैं तो वही रहेगा। आई के लिए ए और आई, ओ के लिए ओ एंड औ के लिए ए एंड औ, you.
आओ Okay.
फिर हम व्यंजन वर्णों क्या देखते हैं, क, के, ए। देखिए यहाँ पर एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि क अगर हलंत है, हाँ, आ, तो वहाँ पर के के बाद ए नहीं रहेगा।
हम्म। ओके।
सिंस ये क पूरा है यानी उसके साथ अ जुड़ा हुआ है, इसीलिए के फॉर क हलंत और ए जो है वो अ पूरे उच्चारण करने के लिए है क।
हम्म हाँ हाँ। ओके।
वैसे ख के एच ए जो ख आप सामान्य तौर पर यूज करते हैं, आ, ग घ ये सब सामान्य चीज़ें हैं, आपको बताने की स्पष्ट करने की जरूरत नहीं है।
हाँ जी। हम्म
देखिए च च हमारे रोमानाइजेशन फॉर्मेट में केवल सी ही च का च को अभिव्यक्त करता है, केवल सी।
हम्म। हम्म।
और एच अगर लगाते हैं तो वो छ के लिए है।
अच्छा।
हाँ वो वो एस्पिरेटेड साउंड्स के लिए है। तो अब जो सामान्य हम जैसे कि ना कुछ अगर हम इंग्लिश में चाय लिखेंगे तो सी एच लिख लेते हैं।
हम्म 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 हम्म।
अगर हम टेक्निकली रोमानाइजेशन और करेक्ट यूज़ करें तो केवल सी ही च के लिए है।
सी ही होना चाहिए।
अगर एच लगाते हैं तो छ होता है।
ओके। हम्म हम्म हम्म
आ, ये थोड़ा सा आपको ध्यान देना है। अब ज सामान्य है झ सामान्य है आप लोगों को पता है। अब है ट और त में कैसे फ़र्क करें तो त जो है वो सिंपल टी है आ, वो त के लिए है।
हम्म।
अगर उसका मूर्धन्य जो ट वर्ण है जैसे टंकार धनुष टंकार इस प्रकार ट ट वर्ण के लिए तो टी के नीचे डॉट होता है।
ओके।
तो वो ट वर्ग के सारे जो होंगे ट ठ ड ढ विभिन्न ण उन सब में नीचे डॉट से वो दंत्य वर्ण को मूर्धन्य वर्ण करने के लिए वो मूर्धन्य के लिए वो डॉट साइन है जो सभी में आता है।
हम्म हम्म। हम्म
आ, प फ ब भ ये सामान्य है म भी आपको सामान्य है पता ही चलेगा।
हाँ जी।
नेक्स्ट स्लाइड देखिए। इसमें आ, हमने कुछ जो पंचम वर्ण है जो नाजल साउंड है उसका साइन कैसे करें?
हम्म।
आ, जो क वर्ग का पंचम वर्ण है वो है ङ।
ओके।
ङ।
हम्म हम्म हम्म।
मेरे ख्याल से यहाँ थोड़ा मिस्टेक हो गया है। ङ और ण दोनों को एक ही चिन्ह चिन्ह से दिखा दिया गया है।
अच्छा।
ङ जो है वो एन के ऊपर डॉट होना चाहिए आ, और ण जो है वो एन के नीचे डॉट होना चाहिए।
हम्म हम्म हम्म। ओके।
आ, ये फर्क करने के लिए क्योंकि एक ही एन से एक ही एन लेटर से हमको ङ भी कहना है य भी कहना है ण भी कहना है न भी कहना है चार वर्ण कहने हैं।
हम्म हम्म हम्म। यहाँ भी कहना है। हम्म हम्म।
तो उसमें ङ जो है एन के नीचे सॉरी एन एन के ऊपर डॉट होता है।
हम्म हम्म।
य जो है एन के ऊपर एक टिल्डा मार्क है, वो टिल्डा जो एक वेव की तरह जो चलता है, एक साइन है, आप लोगों ने देखा होगा, कंप्यूटर कीबोर्ड पर देखा होगा, वो टिल्डा मार्क वो य के लिए है।
हम्म।
ण जो है एन के नीचे डॉट है और न जो है सामान्य एन है।
हम्म।
आ, म सामान्य है, आपको पता है।
हाँ जी।
उसका कुछ उदाहरण हमने दिया है, जैसे कि ङ का प्रयोग कहाँ देख, देखते हैं, वांगमय ये शब्द है, संस्कृत वांगमय बोलते हैं, तो एन के ऊपर वो डॉट है।
हम्म।
य का उदाहरण आपको मिलेगा, जैसे ज्ञान विज्ञान ये शब्द हैं, तो वहाँ पर एन के ऊपर जो टिल्डा साइन है वो उसको दिखाता है।
हम्म। हाँ जी।
प्राण शब्द आप लोगों ने उदाहरण दिखाया है, वो देख लीजिएगा। हाँ, और न जो है सामान्य नमस्ते ऐसा उदाहरण ले लीजिए। म के लिए आपने उदाहरण दिखाया है माता। और आगे का कुछ और भी होंगे।
देखिए, श हो, श हो, स हो, वो सबको हम स से, एस से करते हैं।
हम्म।
और जब हम सामान्य रूप से हम आ, आ, कुछ इंग्लिश में उसको लिखना प्रयास करते हैं तो स और श का तो फ़र्क कर लेते हैं एच लगाकर।
हम्म।
हाँ ये सामान्य एस फॉर स साउंड और श के लिए हम एस लगाते हैं। लेकिन तालव्य और मूर्धन्य दोनों के लिए हमें कैसे फ़र्क करना पड़ेगा? तो इसीलिए हम ये ये रोमानाइजेशन सिस्टम में वो एच का कंसेप्ट रखा ही नहीं है। केवल एस से ही एस में अगर थोड़ा तिरछा मार्क दिया जाए ऊपर तो तालव्य के लिए है श, जैसे शशांक शब्द है।
हम्म। हम्म। हाँ जी।
हाँ श जैसे आप वर्ष शब्द बोलते हैं या वर्षा शब्द बोलते हैं, वहाँ पर एस के नीचे डॉट देने से वो मूर्धन्य का सूचक हो जाता है और स सामान्य जो है स है। आ, हम हाँ हम्म
सर यहाँ पे अ, अक्सर क्या होता है मतलब आजकल क्लासरूम टीचिंग में टीचर्स क्या करती हैं इन तीन तरीके की श स इनको श श श पढ़ा देती हैं।
हम्म हाँ
तो अक्सर बच्चे बोलते हैं ये तो श श श है मतलब तलाबी श मूर्धन्य श दांती श इसकी मतलब नॉलेज नहीं होती।
हाँ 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 हाँ।
तो क्या ऐसे श श श पढ़ाना सही है?
हाँ वो यही है कि उच्चारण ठीक से ना देख पाने के कारण। आ, वो जैसे हम पिछले भाग में बोला था कि ये प्रांतीय प्रभाव है तो हर जो सामान्य जन है उनके मुख से ये अलग अलग ध्वनि निकालना उनको सहज नहीं होता है।
हम्म।
और ये प्रक्रिया जब संस्कृत और वैदिक संस्कृत में एकदम स्पष्ट थी, ये तीनों में डिस्टिंक्शन अलग अलग था आ, पाली भाषा में प्राकृत भाषा में वो कुछ क्लब्ड हो गए।
ओके।
जैसे कि पाली में आपको केवल स ही मिलता है, तालव्य और मूर्धन्य नहीं मिलते हैं।
हम्म हम्म।
तो वही प्रभाव जिस क्षेत्र में ज़्यादा हुआ है तो वो प्राकृतिकेशन प्रोसेस होकर अभी जो वर्नाकुलर लैंग्वेजेस में आए हैं तो वहाँ पर कुछ साउंड्स मर्ज्ड हो गए हैं दूसरे साउंड्स के साथ।
हाँ।
तो स के साथ श और श दोनों मर्ज्ड होकर आप जाएँगे उड़ीसा में, वहाँ पर सभी लोग केवल स ही बोलते हैं। और वही स्थिति बंगाल में अलग है, वहाँ पर सभी श ही बोलते हैं, ठीक है ना।
श
तो इस प्रकार से कुछ ये हुआ है। तो संस्कृत जब हम पढ़ते हैं तो हम उसको रीडिस्कवर करते हैं कि ओरिजिनल डिफरेंसेस क्या है।
ओके।
हमारे शास्त्र में वो सब व्याख्यात है, स्पष्ट है।
हम्म हम्म।
तो हम प्रयास करना चाहिए कि उसको हम वापस सीख कर अपने आप को पुष्ट कर लें उच्चारण के दिशा में, अच्छा कर लें।
हम्म हम्म।
अच्छा उच्चारण करना ये तो काफ़ी आवश्यक है और हमने बताया ही था पिछले, उसमें कितने लाभ होते हैं। सही उच्चारण ना हो पाने से कितने हानि हो हो सकती है, अर्थ बदल सकता है, कुछ समस्याएं हो सकती हैं, तो हमने आपको बताया था।
बिल्कुल। अ, सर अक्सर कंफ्यूजन क्रिएट होता है विशेष वर्णों के उच्चारण में, तो अगर आप हमें कुछ बता सकें उसके बारे में।
हाँ हाँ, अच्छा। विशेष वर्ण देखिए, जैसे अभी हम कह रहे थे श श स ये इन तीनों को ठीक से उच्चारण करना ये एक स्थान है जहाँ पर सामान्य तौर पर छात्र और शिक्षक सभी परेशानी में पड़ते हैं।
हम्म। हम्म।
तो वो अभ्यास से ही हो सकता है, उसके ऊपर ध्यान रखना और अभ्यास करना। कुछ और ऐसे उच्चारण के स्थान हैं जहाँ पर कुछ ट्रिकी है, उनको न जानने के कारण गलतियाँ हो रही हैं। मतलब वो एक प्रांतीय प्रभाव नहीं, लेकिन केवल थोड़ा सा अवेयरनेस ना होने के कारण वो गलतियाँ हो रही हैं।
गलतियाँ होती हैं।
उन चीज़ों को हम पॉइंट आउट करेंगे।
हम्म हम्म हम्म।
विशेष एक वर्ण है ह।
ओके।
ये ह जब सामान्य रूप से बोला जाता है तो कंठ से बोला जाता है। आ, जैसे कि हास है, परिहास है, आ, तो ह ह शब्द, ह जो ध्वनि है वो सामान्य कंठ से ही आता है। लेकिन इसका एक दूसरा स्वरूप है। ये ह कभी उससे और गभीरता से आती है, यानी छाती से उच्चारण, तो उसको उरस्य वर्ण कहते हैं।
ओके।
उरस शब्द का अर्थ है छाती।
हम्म।
तो छाती से ह वर्ण का उच्चारण कैसे होता है और कब होता है, ये थोड़ा ध्यान देने की जरूरत है। उसके लिए एक हमने आपको एक संस्कृत में पाणिनीय शिक्षा की कारिका आपको सूचित करना चाहते हैं, वो आपका नेक्स्ट स्लाइड में शायद दिखा सकते हैं, उसका अगला ये करिएगा। हकारम पंचमैर्युक्तम अंतस्थाभिश्च संयुतम उरस्यम तद विजानीयात कंठ्यमाहुरसंयुतम। इसका अर्थ यह है कि हकार जब पंचम वर्ण से युक्त हो जाए, पंचम वर्ण कौन कौन से हैं, जैसे हमने वो उसमें वो लिस्ट में देखा था, ञ ङ म ण न, ञ म ङ ण न।
हम्म।
तो इन वर्णों से जब हकार का जोड़ाक्षर बनता है, संयुक्ताक्षर बनता है, तो संस्कृत में सामान्यतः ह पहले रहता है और बाकी पंचम वर्ण बाद में रहते हैं।
हम्म।
ये एक यूनिवर्सल रूल है संस्कृत में।
हम्म
दूसरी भाषाओं में थोड़ा अलग है, लेकिन जब इन दोनों वर्णों का जोड़ाक्षर ह के साथ पंचम वर्ण का जोड़ाक्षर होगा तो ह हमेशा पहले रहेगा और तभी उसके उच्चारण में फर्क पड़ जाता है। आ, कुछ आपको उदाहरण देना चाहेंगे। हाँ, जैसे ह के साथ अगर ञ और ङ, इनके उदाहरण मिलते ही नहीं भाषा में। ङ वर्ण और ञ वर्ण के साथ ह का जोड़ाक्षर का उदाहरण नहीं मिलेगा, लेकिन ण न म इसके कई उदाहरण, बहुत सारे उदाहरण मिलेंगे।
हम्म।
हाँ, जैसे कि आप कहते हैं कि फोन उनको पूर्वाह्न, अपराह्न, तो यहाँ पर लोग जब उच्चारण करते हैं तो सामान्य थोड़ी गलती कहाँ कर लेते हैं, ह को बाद में बोल लेते हैं।
और न को पहले बोलते हैं, पूर्वाह्न बोल देते हैं, या न के जगह न भी गलतियाँ कर देते हैं, न पूर्वाह्न बोल देते हैं, अपराह्न बोल देते हैं।
ना पहले। हम्म।
तो उसका सही उच्चारण जो है पूर्वाह्न, ह को पहले आधा उच्चारण करके फिर न बोलना है।
ओके।
तब देखिए वो ह कंठ से नहीं आता है, वो एकदम पेट छाती के अंदर से आता है, इसलिए उसको उरस्य वर्ण कहा जाता है।
हम्म हम्म हम्म। ओके।
हकार का उच्चारण स्थान उरह, उरह यानी छाती।
हम्म हम्म
तो उदाहरण ले लीजिए पूर्वाह्न हो, या ह के साथ न का उदाहरण ले लीजिए, जैसे कि आपने के चिन्ह शब्द है, तो सामान्य लोग उसको उच्चारण करते हैं चिन्ह बोल देते हैं, यानी न पहले बोल देते हैं।
ओके। हम्म।
तो उससे जब न पहले बोल देंगे तो फिर उसका उच्चारण स्थान कंठ हो जाएगा, वो सामान्य हो जाएगा, लेकिन वो सही उच्चारण नहीं है।
हम्म।
और सही उच्चारण जो है वो ह पहले बोलना, चिन्ह, हाँ, तब वो ह कंठ से नहीं आ पाता है, वो एकदम अंदर से आता है और उसमें काफ़ी आपको बल लगाना पड़ता है, एक काफ़ी व्यायाम हो जाता है उसमें, श्वास का व्यायाम हो जाता है।
जी। ओके। हम्म हम्म
जो मैं पहले पिछले बोलता था कि अच्छा उच्चारण करिए, आपके प्राणायाम के लाभ मिल जाते हैं, ठीक है ना।
बिल्कुल।
तो वो एक योग है, एक ध्यान विशेष उसमें गुण है। तो चिन्ह, मध्याह्न, हाँ, इस प्रकार के आप कई उदाहरण देख सकते हैं इसे।
हम्म।
हम्म, उसे ह के साथ म, जैसे आप बोलते हैं ब्रह्म, हाँ, लेकिन कोई अगर ब्रह्मांड शब्द के जगह हम बोल देते हैं गलती से ब्रह्मांड, यानी म पहले बोल देते हैं।
हाँ। बिल्कुल।
अगर वो पंचम वर्ण को पहले बोल देंगे तो फिर वो सामान्य उच्चारण हो जाएगा जो सही नहीं है, और उसमें उतना जोर भी नहीं पड़ता है। शायद यही है, सरल होता है, इसलिए लोग ये गलतियां करते हैं, क्योंकि थोड़ा सा जो उसको उरस्य उच्चारण करना कठिन होता है, ह को पहले बोलना कठिन होता है, लेकिन सही प्रयास करना चाहिए।
बिल्कुल।
ब्रह्मांड, ब्रह्म, ब्राह्मण, इस प्रकार के शब्द जो ह के साथ म का, तो ये तो पंचम वर्ण के साथ हो गया।
हम्म।
अब आगे देखिए, कार्यक्रम था कि हकारम पंचमेर्युक्तम अंतस्थाभिष्ट संयुतम। तो अंतस्थ वर्ण आप लोगों को पता ही होगा, हम्म, य व र ल, इनको भी अंतस्थ क्यों कहा जाता है ये पता है क्या?
नहीं।
इसमें भी एक इंटरेस्टिंग बात है। एक तो है कि स्वर और व्यंजन के बीच में रहते हैं, इसको इसलिए अंतस्थ कहेंगे। दूसरा है अंतस्थ शब्द का अर्थ है अंतः तिष्ठति, यानी अंदर ही रहता है। जब आप य बोलते हैं, व बोलते हैं, र बोलते हैं, ल बोलते हैं, तो हवा मुख से बाहर नहीं आता है। आप दूसरे वर्ण बोल, बोलते हैं तो वो हवा, हवा बाहर आता है। अंतः तिष्ठति थी अंतस्थ, हाँ, तो य व र ल ये चार वर्ण है अंतस्थ वर्ण।
अंदर।
आ, उनके साथ भी जब ह का जोड़ा जोड़ होता है, संयोग वर्ण बनता है, तो वहाँ पर भी वही है कि ह पहले रहता है।
हम्म हम्म। ओके।
कुछ अपवाद हो सकते हैं, ह के साथ र का कुछ अपवाद हो सकते हैं, जैसे कि गरहा, अरहा इत्यादि शब्दों में र पहले रहता है।
हम्म हम्म। ओके।
आ, गर्हा शब्द का अर्थ है निंदा निंदा, अर्हा शब्द का अर्थ है पूजा, प्रशंसा। आ, लेकिन बाकी सब वर्ण और इवन र के साथ भी ह पहले रहता है।
ओके।
आ, तो ह के साथ य का, जैसे कि आप उदाहरण देखे होंगे, बाह्य, और गलत उच्चारण क्या करते हैं, बाह्य बोलते हैं, है ना।
हम्म हम्म। हम्म।
गुह्य, गुह्य बोलते हैं, यानी या पहले बोलते हैं, बाद में ह बोलते हैं, फिर वो सामान्य उच्चारण हो जाता है।
हाँ बोलते हाँ हाँ हाँ।
तो शुद्ध करने के लिए आप उसको इस प्रकार से ह को आधा पहले बोलिए, बाह्य, गुह्य, हाँ, तो वो पूरा अंदर से आपको हवा लेकर आना पड़ता है।
गुह्य। हम्म हम्म
वैसे ही आप ह के साथ व के कुछ उदाहरण ले लीजिए, आह्वान, आह्वान नहीं, और ये गलत उच्चारण से बहुत लोग गलत लिखते भी हैं, वो व आधा लिखकर फिर ह लगा देते हैं, ये पहले व लिख लेते हैं, तो ये गलती होते हैं क्योंकि गलत उच्चारण के कारण।
हम्म हम्म, बिल्कुल।
अगर सही उच्चारण जानेंगे तो आह्वान, है ना, जिह्वा, हाँ, जो हमारे जीभ को बोलते हैं ना जिह्वा, तो जिह्वा, तो जिह्वा, जिह्वा नहीं है, तो इसलिए सही उच्चारण करिए, उससे सही लिखेंगे।
हाँ जी। बिल्कुल।
हम्म, विह्वल ये शब्द है।
हम्म हम्म।
ह के साथ र का उदाहरण ले लीजिए, ह्रद, बोलना इतना आसान नहीं है, ठीक से बोलना, हाँ, ह्रस्व,
ह्रस्व।
हाँ, ह्रास, है ना, ये काफ़ी प्राण शक्ति लगता है उसमें आपको उच्चारण करने के लिए।
बिल्कुल। हाँ हाँ हाँ।
जैसे ह के साथ ल ले लीजिए, जैसे कि आह्लाद, है ना, प्रहलाद, है ना, तो ह को पहले उच्चारण करना ये काफ़ी एक एक ट्रिकी चीज़ है।
हम्म हम्म।
मैं बोल रहा था कि ये जो मिस्टेक्स होता है वो हमारे नॉलेज ना होने के कारण। अगर हम जान जाएंगे और हम प्रयास करेंगे, हम एक दिन में ठीक हो जाएंगे, ठीक है ना।
बिल्कुल।
लेकिन कुछ है जो प्रांतीय प्रभाव जो है, वो जो नेचुरली हमारे जेनेटिक्स में आ गया है, जैसे कि आपने श श स कहा है ना, उसको दुरुस्त करने के लिए काफ़ी समय लगेगा, बहुत अभ्यास, बहुत ध्यान रखना पड़ेगा।
हम्म हम्म हम्म,
लेकिन इन चीज़ों को केवल आप जान जाएंगे तो आप ठीक कर सकते हैं।
बिल्कुल।
इसलिए ये कुछ विशेष है। और कुछ है कि हम विशेष स्थल बताएंगे विसर्ग के बारे में।
अच्छा।
हम्म, संस्कृत के सामान्यतया सभी छात्र विसर्ग जानते हैं, शिक्षक पढ़ाते हैं, विसर्ग सभी परिचित होते हैं।
हम्म।
लेकिन उस विसर्ग में भी कहीं कहीं उसके उच्चारण में थोड़ा भेद आता है।
हम्म।
कहीं पर पूर्ण विसर्ग होता है और कहीं पर अर्ध विसर्ग होता है, आधा विसर्ग का उच्चारण। यानी आधा ने विसर्ग को पूरा उच्चारण न करते हुए इमीडिएटली आपको दूसरा वर्ण उसके बाद बोलना पड़ता है। हाँ, जैसे कि आपको कुछ सामान्य विसर्ग के उदाहरण लीजिए, रामः, देवः, नरः, हरिः, विष्णुः, ये आप सामान्य उच्चारण करेंगे, जो उसके पूर्व स्वरवर्ण के साथ आधा ह का जैसा उच्चारण आप करते हुए आप हरि ही, तो यहाँ पर ई ही सुनाई दिया, देवः अह सुनाई दिया, ये सामान्य विसर्ग का उच्चारण है। लेकिन यही विसर्ग कभी-कभी आधा विसर्ग के रूप में प्रयोग होता है उच्चारण में।
हम्म हम्म
उसका लिखने की भी कला पहले अलग-अलग थी, लेकिन आजकल थोड़ा सा वो आ, फॉन्ट में आपके कंप्यूटर के फॉन्ट में नहीं मिल रहे हैं, कुछ पुराने प्रिंटिंग प्रिंटेड बुक्स में आपको दिखेगा।
हम्म।
वो जो विसर्ग के दो गोला जो चिन्ह हैं उसको आधा आधा नीचे से और ऊपर से इसे आधा आधा रखा जाता है। मेरे ख्याल से वो फॉन्ट कुछ बिगड़ गया है आपके पावर पॉइंट में।
हाँ जी।
आ, तो वो अर्ध विसर्ग का चिन्ह लिखने के लिए भी यूज होता था। लेकिन अगर अभी लिखने के लिए नहीं भी है तो भी आप बोलते समय आप ध्यान रख सकते हैं कि अगर विसर्ग के बाद क या ख वर्ण आता है, यानी क वर्ण के पहले दो वर्ण क ख, वैसे प या फ आता है तो ये विसर्ग पूरा उच्चारण नहीं होता है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। ओके।
हाँ, और मतलब सामान्यतः नहीं होना चाहिए, खास करके अगर एक शब्द के अंदर है तो वो आधा उच्चारण होकर ही, अब वो कुछ में सामान्य उदाहरण जो कोई भी भाषा में मिलता है तो आप उसको ठीक से उच्चारण कर सकते हैं।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
मैं उसका कुछ उदाहरण देता हूँ, जैसे कि प्रातः कालः, है ना, ये तो अर्थ समझते हैं, सुबह सुबह प्रातः कालः।
सुबह, हाँ जी।
तो देखिए कालः के बाद एक विसर्ग है, वो पूर्ण विसर्ग है, लेकिन क से पहले जो है प्रातः के बाद वो पूरा उच्चारण नहीं करना है।
हम्म हम्म। हाँ जी।
आप अगर कहेंगे कि प्रातः कालः तो वो सही उच्चारण नहीं है।
हम्म हम्म।
उसको अगर आधा उच्चारण करेंगे प्रातः कालः, है ना, यानी विसर्ग पूरा खत्म होने से पहले ही का बोल देना है, हाँ, प्रातः कालः।
काला, हाँ जी। हम्म हम्म।
वैसे दुखम, है ना, अब ये दुख शब्द है वहाँ पर ओरिजिनली विसर्ग है, हिंदी में भी पहले विसर्ग था, लेकिन आजकल के लिखने में दिख रहा है कि हिंदी में विसर्ग नहीं दिख रहा है।
हम्म हम्म।
लेकिन आप पचास साल पहले के अगर प्रिंटेड बुक्स आप देखेंगे तो उसमें भी विसर्ग दिखेगा आपको। हाँ, वो आजकल हिंदी के साहित्य में मिस हो गया है। दुख शब्द में विसर्ग रहता है, तो दुख खम इस प्रकार से अलग अलग नहीं कह सकते, दुख ख अलग अलग नहीं कह सकते, आधा उच्चारण करके ही ख बोलना पड़ता है। दुख, दुख नहीं दुख, है ना, तो आधा विसर्ग उच्चारण करके ख बोलना चाहिए, वो है दुख शब्द।
दुख। हम्म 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 हम्म।
हाँ, प फ के साथ कुछ उदाहरण ले लेते हैं। हम्म, जैसे कि पुनः पुनः, हाँ यानी बार बार, है ना, ये तो सुने होंगे।
हम्म हम्म।
हाँ, पुनः पुनः, तो दूसरा आखिरी का जो विसर्ग है उसको पूरा उच्चारण करना है, लेकिन उसे बीच में जो आ रहा है उसको आधा उच्चारण करके प तुरंत बोलना है, पुनः पुनः।
हम्म हम्म। पुनः पुनः।
तपः फलम, है ना, इस प्रकार से।
हम्म हम्म।
आ, अगर एक शब्द के अंदर है तो जरूर है कि वो आधा ही उच्चारण होगा। अगर अलग वाक्य में अलग अलग शब्दों के बीच में अगर इस प्रकार से प फ से पहले, तो फिर आप आपका वैकल्पिक है, आप ऐच्छिक है कि आप आधा उच्चारण करें या पूरा उच्चारण करें।
ओके।
हम्म फिर भी आधा उच्चारण करने से वो थोड़ा ज़्यादा ग्रेसफुल होता है, आपका उच्चारण जो है ना ज़्यादा ज़्यादा रिदमेटिक होता है अच्छा लगता है ज़्यादा।
हम्म हम्म।
हम्म, तो ये कुछ है विशेष उच्चारण स्थान। आ, बाकी उच्चारण और भी ऐसे बहुत सारे हैं। आ, जैसे कि अनुस्वार के उच्चारण जैसे अनुनासिक के उच्चारण जैसे य ङ म ये सब वर्णों का सही उच्चारण ऐसे अनेक। और जब हम श्लोक पाठ करते हैं तो संयोग वर्ण से पहले किस प्रकार से थोड़ा सा दबाव देकर उसको बोलना चाहिए क्योंकि संयोग वर्ण से पहले ह्रस्व वर्ण भी गुरु वर्ण कहलाता है। और दीर्घ वर्ण तो दीर्घ गुरु वर्ण होता ही है। संयोग वर्ण से पहले हम्म, जैसे कि अब धर्म शब्द बोलते हैं तो यहाँ पर ध के ऊपर एक दबाव देते हैं तो फिर धर्म र और म ये जो है संयुक्त अक्षर को बोलता है बोलते हैं।
हम्म हम्म।
तो श्लोक में जब बोलते हैं धर्म क्षेत्रे तो ध के ऊपर ज़ोर म के ऊपर भी ज़ोर क्योंकि उसके बाद क और श ये संयुक्त अक्षर है। धर्म क्षेत्रे कुरुक्षेत्रे तो रू के ऊपर ज़ोर देना पड़ता है क्योंकि क्ष है वहाँ पर जो कि संयोग वर्ण है।
क्षेत्र। हम्म हम्म।
इस प्रकार अनेक स्थल हैं उच्चारण के जहाँ संस्कृत में हम उच्चारण करते हैं थोड़ा विशेष ध्यान देंगे थोड़ा सा अभ्यास करेंगे तो संस्कृत का उच्चारण सही होकर बन जाएगा।
सही हो पाए। ठीक है।
हम्म।
आ, सर यहाँ पे एक प्रश्न लेना चाहूँगी। नीरव जी का प्रश्न आया है, वो समझना चाहते हैं क्या शब्द श्व एवं स्वर का एक ही ओरिजिन है?
<laughs> अच्छा। देखिए शायद वो स्व जो है वो इंग्लिश फोनेटिक्स के स्व इस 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 बारे में कहना चाहते हैं।
हम्म।
एस सी एस सी
एच इन्होंने भेजा है S H W A.
शायद वो एस सी एच डब्ल्यू है ऐसा कुछ है वो शब्द जो फोनेटिक्स में आप देखे होंगे एक उल्टा ई अक्षर से सूचित किया जाता है।
Okay.
आप कोई डिक्शनरी देख लीजिए ऑक्सफोर्ड एडवांस्ड लर्नर्स वगैरह तो वहाँ पर एक छोट उल्टी ई की साइन है जो एकदम शॉर्ट अ के लिए है।
हम्म।
शॉर्ट अ जो जो जिसको आप इंग्लिश में जैसे कि अ के कई सारे उच्चारण के भेद आपको इंग्लिश में दिखेंगे। एकदम शॉर्ट जैसे कि एस यू बी सब है ना?
हम्म।
तो वो एकदम अ जो है छोटा है कहीं पर अ थोड़ा विस्तृत है बड़ा है।
हम्म।
तो ऐसे संस्कृत में एक है संवृत वर्ण और विवृत वर्ण।
ओके।
विवृत वर्ण जो है जो एक्सपांड करता है जो खुलकर आता है और संवृत जो है वो एकदम छोटा रहता है।
हम्म हम्म हम्म।
तो संवृत अ यानी स्व इस प्रकार से आप कह सकते हैं। हो सकता है कि इन, इन चीज़ों का कुछ कॉमन ओरिजिन हो इंडो यूरोपियन लैंग्वेज का एकदम ओरिजिनल स्टेट में हो। आ, लेकिन आ, वो एग्जैक्टली एक दूसरे का मीनिंग नहीं है नहीं।
ओके।
तो संवृत अस्वर स्व ऐसा हो सकता है। जो उनकी शंका है वो उस शंका में कोई है, मतलब अच्छी अच्छी शंका है, लेकिन बस यही है उसका अंतर।
यही डिफरेंस है।
हाँ, यही रेफरेंस है उसका।
ओके। सर एक और प्रश्न लेती हूँ यहाँ पे, मनोज जी का प्रश्न है, आ, कैसे मैं डबल कॉन्सोनेंट को एक ही संस्कृत शब्द में उच्चारण कर सकता हूँ?
हाँ, इसका तो हमने एक्सप्लेनेशन यहीं पर दे दिया है, बहुत सारे जो उदाहरण दिए आपको, हकार का साथ संयुक्त तो डबल कंसोनेंट ही हुआ, जैसे बाह्य डबल कंसोनेंट रहा है, तो उसमें है कि जो कंसोनेंट पहले आता है वो ध्यान रखिए, उसका उच्चारण पहले होना चाहिए।
हम्म। हाँ जी।
जैसे कि बुद्ध शब्द है, है ना, बुद्ध, तो यहाँ पर द है आधा और ध है।
The. Hmm hmm.
अब यहाँ पर बच्चे कुछ कंफ्यूज कर लेते हैं लिखने में और बोलने में, तो बुद्ध ध को ही पहले लिख लेते हैं, हाँ, ध आधा लिख के उसको the, the लगा देते हैं, तो ये ठीक नहीं है। अब द पहले आता है, इसलिए द को पहले रखिए, द को हलंत लगाइए, फिर ध लिखिए, या तो द लिख के नीचे ध लिखिए, तो ये उसका सही है।
हम्म।
तो जितने संयुक्त अक्षर है उसमें पहले कौन आता है, आप उच्चारण करके देखिए, पहला शब्द, पहला ध्वनि कौन सा सुनाई देता है, है ना, आ, दूसरा ध्वनि कौन सुनाई देता है, तो उसका क्रम वैसे रहेगा लिखने में।
हम्म।
अगर लेफ्ट टू राइट क्रम है तो लिपि का भी एक व्याकरण होता है। अगर वो लेफ्ट राइट क्रम में रखना है तो जो पहले उच्चारण होगा वो पहले लेफ्ट में रहेगा, जो बाद में उच्चारण होगा वो राइट में रहेगा। अगर ऊपर नीचे का क्रम है तो फिर जो उच्चारण पहले होगा वो ऊपर रहेगा, जो बाद में होगा वो नीचे आएगा।
हम्म। ओके।
जैसे कि आप उदाहरण ले लीजिए, ये दो शब्द है, तर्क और तक्र, ठीक है।
ओके।
तक्र मतलब छाछ, हाँ, तो तर्क में आपको कोई कौन सा पहले सुनाई देता है?
हम्म।
तर्क। तर्क शब्द में र पहले सुनाई देता है या क पहले सुनाई देता है?
र।
र। तो इसीलिए वो क के ऊपर र दिखता है, ठीक है।
ओके।
अगर तक्र कहेंगे तो पहले कौन सा सुनाई दिया?
क।
क पहले सुनाई दिया, तो इसलिए क के नीचे वो र की मात्रा आती है, ठीक है।
हम्म। ओके।
तो ये लिपिका ऐसा है। तो आप कोऑर्डिनेशन ठीक से बनाइए कि उच्चारण को ठीक से सुनिए, पहले कौन सा वर्ण आता है और बाद में कौन सा वर्ण आता है। हम्म, इस प्रकार से तर्क तक्र, इस प्रकार से आप आ, तो इसलिए संयुक्त वर्ण का इसी प्रकार से ही प्रयोग होता है।
सर समय बिल्कुल।
हम्म।
अ, सर समय थोड़ा सा कम है, अ, फटाफट से एक क्वेश्चन लेते हैं लता जी का, advice on voiced and unvoiced in Sanskrit sounds.
हाँ, ये voiced and unvoiced Sanskrit sounds के लिए देखिए इतने कम समय में तो पूरा बताना ये है कि इसको हम संस्कृत पाणिनियन टर्मिनोलॉजी में घोष और अघोष वर्णों को कहते हैं, वॉइस्ड एंड अनवॉइस्ड।
हम्म। हम्म।
तो उसमें जो आपको टीवी में कभी साउंड सुनाई देता होगा, टर्बो साउंड सुना होगा, जो जिसमें थोड़ा सा हायर लेवल आता है, मैं उसको ठीक से डिफाइन करना मुश्किल है, लेकिन हम आपको डिफाइन करके बोल सकते हैं कि कहाँ पर।
हाँ जी।
देखिए ग घ हाँ, ये है आपका वॉइस्ड साउंड, लेकिन क ख ङ ये अनवॉइस्ड साउंड है, वॉइसलेस साउंड है।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
तो यानी लोअर पिच हायर पिच इस प्रकार से आप डिस्टिंक्शन कर सकते हैं। तो तीसरा और चौथा वर्ण में जो एक अलग आवाज़ आती है वो है वॉइस्ड, हाँ, और पहले और दूसरे वर्ण में वो होता है अनवॉइस्ड।
अनवॉइस्ड।
इतना ही आपको इस बारे में बता सकते हैं फिलहाल।
ओके। तो आज हमने जाना बेहतरीन तरीके से संस्कृत भाषा के उच्चारण के कुछ और अनजाने पहलुओं के बारे में। आ, प्रोफेसर जतेंद्र जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद इस इंफॉर्मेशन के लिए।
धन्यवाद शिल्पा जी, और आप दर्शकों को भी बहुत बहुत धन्यवाद। आप लोग लगातार प्रश्न पूछते हैं, इससे हमें और अच्छा लगता है कि इस सेशन को ज़्यादा अच्छे से बता सकें, आपके लिए जो हो सके उतना हम उत्तर दे सकें।
हाँ जी।
और इसी प्रकार से आप इसको देखते रहिए और प्रश्न पूछते रहिए, जितना आप प्रश्न पूछेंगे हमें उतना अच्छा लगेगा। धन्यवाद।
तो अगर आपके कुछ और भी प्रश्न हैं या सुझाव है तो आप हमसे हमारे टोल फ्री नंबर या ईमेल आईडी के द्वारा संपर्क कर सकते हैं। इसी के साथ मैं आप सबसे विदा लेती हूँ। तब तक देखते रहिए किशोर मंच।